इसी तरह से 8 multiply 7.5 equals इसको solve करने का तरीका देखो 8 multiply 7.5 इसको 7.5 इसको हम क्या करेंगे इसको break कर लेते हैं 8 को 4 multiply 2 multiply यह हमारे 7.5 तो थाई तो हमने इस 8 को break कर लिया यहां पर इसमें 4 multiply 2 में तो अब हम इन दोनों को multiply कर देंगे तो 2 multiply 7.5 होता है हमारा कितना 15 तो 4 multiply 15 यह हमारा हो जाएगा कितना 15 460 इस तरह से हम अपनी